ध्युवन्डी के वाद कर्मान को 19 साहिल होटल के पास ESR कौंडिशन द्वारा और इस्तानिक नगर सेवत के सयोग से एक आखों के चात के लिए कैम का एगन किया गया जिसमें वाद कर्मान को 19 नहीं आज़ पास के छेतर के महिला पुरुष अपने आखों के इलाज के लिए पहुचे हम आपको बता दे कि इस टैंप में डाक्टरों के कुल बाराट टीम थी जिसमें हम आपको बता दे कि डाक्टर के भी हाजी बच्चु अली हॉस्पिटल के डाक्टरों के टीम पहुची थी खास बात यह रहे कि यह कैम यही नहीं ठमने वाला है यह हर मंद के यानि कि हर महिने के आखरी रभिवार के दिन इस आखों के चार्ट के कैम का आईजन इस्थानिक नगर से वक्त सक्किल पापा के नितुत में किया जाएगा और खास बात हम आपको बता दे कि इस्थानिकों ने वहाँ पर अपने आखों के जाज कराते समय हमारे चैनल के माध्यन से उन्होंने कहा कि यह मेडिकल कैम निसुल्क लगा है किसी तरह का पैसा हमसे नहीं लिया जा रहा है वहीं कर सक्किल पापा की सभी इस्थानिक लोगों ने पर आयज वे से अपकिस कैम में उन्होंने शेयर ना की इस सारी बातों को मद्य लिए रखते हुए हमारे चैनल से जुड़े इस्थानिक और इस्थानिक नगर से वग सक्किल पापा ने क्या कहा देखे इस खाथ रिपोर्ट को बढारे हुए हमारे हुए हमारे हुए हमारे है क्पार से वार्ट के वारे हिए है मäस्थानिक औरोबसे दिन कैम जो ये वारे है तरी में उनकों जो सरवरा है तो पापा बहुत अच्छा थाम कियार होने और भी हमेशा होगा दाशी है अजय को इस दो कि अच्छा हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है तुन आप शीजारी सेचे आपको अब आप देह जाए ताशी यहां पर जो कैम लगाया गया गया आपकी क्या मतलब तकीव है यहां पर अपने आग के इलाज के लिए आएगा है आप में तकीव की अच्छा है तक के लिए बहुत अच्छी है अच्छी है अच्छी है कि अच्छी है में पर जोके सबखेया खेम लगा हुआ है है और कोई पाइसा निए बोला भावब बावब नहीं इसे सभीनों को फाइदा है, कोई पाइसा है नहीं कोई चार्ज नहीं सबसे पहले तो मैं शकील पापा भाई का बहुत रियादा करता हूँ कि वो हमारे एरिये में सबसे पहला आए केम लगा है इस कि हमेशा से पोट के अंदर और इस तरह कि जो भी six journalists वेता हैं वह उसी मेशा से इंटरेस्स लेते आएंगे शदी पापा भाई कि आवए थया हर महींने एक कार्च लगता है और यह साल के 12 महींने लगता है कि सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि ये केम्प मैंने नहीं मेरे सोसाइटी ने इसके फार्मनेशन में रखा है और ये भी आगी बच्चु अल्ली ट्रस्ट के सयोग से रखा है और ये केम्प हर महीने के पहले संडे को होते रहेगा और इंसा अल्ला ये सालों साल चलते पहले ती कि आम जनता को अमारे एरिये में ज्यादा लोग है उनको फायता पहुचे से उनका जो ऑप्रेशन है वो फिल में हो जाए हम यहां से पेशन्ट को बंदे लेके जाएंगे बंदे में ऑपरेट करेंगे वापत उनको अत्मी वेकर से नहां ड्रॉप भी करेंगे औ करेंगे शारी डॉक्तर हो के टीम हैं हो के बाद हर मैं ने वो जॉक्तर होके आते रहेंगे और उप्रेशन के लिए अलग से चारीश डॉक्तरों के दीम हो जो यहां के नेन ने इंशाज है वो अस्वग गाइकवाट साव है जो के भी आजी बट्टू अजी ट्रस्ट के मेनेजर है उनके सयोग से और हमारे पब्लिक के दिमाण जो वज़े से हमको यहां रखना पड़ा और काफी दोशन दिले यह जो हम यहां पर जो आये है यहां के जो पापा नगल सरवत है उनने एकली इमर्च किया था है तो हमारा प्री अप्टर्मिक होस्पिटल को साथी नाम की संस्ता है इसके थूँ खान बहादूर हजी बच्च वाली होस्पिटल अकुंक होस्पिटल है यह 1914 में स्टापिक वाजू में यह होस्पिटल है अभी 104 साल हुए है अरे पुरा कॉंप्रेंसिव आई केर है यहां पर अभी जो क्याम हो रहा है तो क्याम में इतने भी पेशन्ट है जो खास करके मोतिया विंदु की पेशन्ट है उनको हम होस्पिटल में लिखे जाएंगे पहले दिन इन्व बाट प्रश्चंट हो जाएगा और लेंज के साथ मैं उपरेशन किया जाएगा और वापस उनको यहां पर ही हम लोग ले गया आएंगे यह सब काम मुक्त में किया जाएगा उनसे कोई पैसाब लोग लेने वाले नहीं है और उनको वहां पर रहने की खाने की कुरी का जो पहला संदे रहता है वो संदे को हर मैने का पहले संदे को एक याप रहेगा अभी करीब देड़ सो पेशन यहां पर चक हुए है और उसमें से 25 पेशन तो कैट्रेक्स निकलेंगे पर संदेज बाइस तो अब सब को लेके जाएंगे और आपकोस यहां पर अब राप्तर अब आपकोस निकलेंगे इसी समय इसे चैनल पर तब तक के लिए देगी जाएत धन्यवाद झाल आपकोस यहां